नमस्कार, आप सभी का स्वागत है कक्षा नौवीं विषय विज्ञान अध्याय तीन परमाणु एवं अणु। इस अध्याय का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न जो परीक्षा में आने वाला है, सभी परीक्षाओं में पहले भी पूछा गया और आगे भी पूछा जाएगा। इस वीडियो में इस अध्याय का इंपॉर्टेंट प्रश्न अणु एवं परमाणु में अंतर स्पष्ट कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। आप मेरे साथ में अंत तक जुड़े रहिए। पहला पॉइंट अणु के अंतर्गत देखते हैं कि अणु किसी तत्व या यौगिक का सूक्ष्मतम कण होता है। इतनी बात तो तय है कि अणु जो होता है वो तत्व का हो या यौगिक का हो। तत्व मान लिया जाए कि जैसे सोडियम है, ये एक प्रकार का तत्व हो गया, और अणु यानी कि जल का अणु, एच टू ओ का अणु, तो ये क्या होता है, तत्व या यौगिक का एक सूक्ष्मतम कण होता है जिसमें उस तत्व या यौगिक के संपूर्ण गुण विद्यमान होते हैं। यह अणु जिसका भी होता है उस तत्व या यौगिक के समस्त गुण जो है इस अणु में निहित होते हैं। अब बात कर लेते हैं कि परमाणु के अंतर्गत परमाणु किसी तत्व का वह सूक्ष्मतम कण होता है जिसमें उस तत्व के संपूर्ण गुण विद्यमान होते हैं। परमाणु तत्व का हो सकता है, परमाणु यौगिक का नहीं होता। तो परमाणु में उस तत्व के यानी कि जिस तत्व का वह परमाणु होता है उसके संपूर्ण गुण विद्यमान होते हैं। ये दोनों में एक एक पॉइंट हो गया। अगला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, इसमें अणु के अंतर्गत देखते हैं कि अणु स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में रह सकता है। अणु जो है स्वतंत्र रूप से खुले में अस्तित्व में रह सकता है, जबकि परमाणु स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में नहीं रह सकता। इसको किसी न किसी के साथ में जोड़ा बनाना पड़ेगा, ये तभी अस्तित्व में रह सकता है। तो मतलब परमाणु अस्तित्व में नहीं रह सकता, जब किसी के साथ में वो जोड़ा बना लेगा तो फिर तो वो अणु हो जाएगा। तो ये इसका दूसरा पॉइंट है। तो प्यारे भैया बहनों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।